भारत के प्रिधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को उचाए के रास्ते पर ले जाना चाहते हैं और उसके लिए वो हर वक्त प्रयासरत रहते हैं अब अंदाजा लगाईए कि भारत के उनिवर्सिटीज में पढ़कर माइक्रोसोफ्ट से लेकर गूगल तक सीएओ पद तक पहुँच कर कई लोगों ने खूब नाम कमाया है तो भला बाहर की नामी उनिवर्सिटीज में पढ़ने से पैसो के भाव में भारती एक क्यों वंचित रह जाएं इसके लिए प्रधानमंत्री ने एक तरकीप होच निकाली है भारत के प्रधानमंत्री चाहते हैं कि यल, ऑक्सफर्ड और स्टेंफोर्ड जैसे विश्विख्यात विश्विद्याले भारत में आकर अपने कैंपस खोले ताकि उनसे प्रतिस परधा कर भारती उनिवर्सिटी और बहतर तरीके से काम कर सके ब्लूंबर्ग की एक रिपोर्ट के मताबिक मोधी सरकार दुनिया की जानिमानी उनिवर्सिटी के कैंपस में अपने यहां खोलने के लिए अकर्शित कर रही है मौंसून सत्र की दोरान ही जब इस बात की चर्चा चली थी तो लिखेत जवाब में शिक्रिया मत्री पोखरियाल निशंक ने बताया था कि भारत से करीब साड़े साथ लाग स्टूडेंस विदेश में पढ़ाई के लिए जाते हैं और हर साल करीब 15 अरब डॉलर खर्च करते हैं हालांकि निशंक ने विदेशी उनिवर्सिटीज की कामकाज को लेकर मसौदा तयार करने की भी बात कही पहले मसौदा तयार होगा इसके बाद वो संसत में पेश होगा इसे सत्ता परकाबिस बीजेपी के परिवर्तन के इशारे के रूप में देखा जा रहा है क्योंकि ये मोली सरकार ही थी जो अब तक एडुकेशन सेक्टर को खोलने के खिलाफ थी औस्ट्रेलिया सरकार और कुछ उनिवर्सिटीज की तरफ से प्रस्ताव पर उची दिखाई जाने का जिकर करते हुए निशंक ने कहा इसे लेकर बहुत ज्यादा उत्साह है दरसल सबसे पहले भारत के लिए जरूरी ये है कि वो सबसे पहले अपने विश्विद्यालों को और ज्यादा प्रतिसपरधा बनाने के लिए एजुकेशन सेक्टर में सुधार करें क्यूंकि ग्लोबल कमपेटिटिवनेस इंडेक्स 2020 में भारत का 132 देशों में 72 नंबर है जो इंडेक्स टालेंस को बढ़ाने आकर्शित करने और बनाय रखने की किसी देश की कुशमताओं को दिखाता है परिशानियों की बात करें तो भारत में विदेशी उनिवर्सिटीज को स्थापित करने के लिए सबसे मुख्य अधारा जटेल नौकर शाही है फिर जमीन अधिग्रहन में कचनाई, अकैडमिक स्टाफ और परियाप्त इंफ्रास्ट्रक्चर की चुनोतियां भी है अरग कि अभी मंत्री नेशन के तरफ से ये भी साफ नहीं किया गया है कि विदेशी उनिवर्सिटीज को अकर्शिप करने के लिए भारत से कौन से कदम उठाय जा रहे हैं लेकिन ये जरूर बताया कि जो संस्थान not for profit आधार पर यहाँ अपनी शाखाएं खोलना चाहती हैं उन्हें सरकारे संस्थानों के साथ साज्यतारी करनी होगी फिर कुछ विदेशी विश्विद्याले उन्हें तो भारतिय संस्थानों के साथ पहले ही पार्टनर्शिप कर ली है जिसे कि चात्र भारत में आंशिक पढ़ाई के बाद विदेश स्तित्मेन कैंपस से अपनी डिग्री पूरी कर सकते हैं अब सुन्ने में आ रहा है कि विदेशी संस्थानों साहित होकर भारत में किसी लोकल पार्टनर के बिना अपने कैंपस खुलना चाहती हैं अब आखरी फैसला तो मोधी सरकार पर ही निर्भर करता है देखते हैं कि इसे लेकर मोधी सरकार भविश्य में कौन सा ऐसा फैसला क झाल